नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका hindi मीडियम यूट्यूब चैनल में। और हम इस वीडियो में डिस्कस कर रहे हैं the Hindu newspaper को hindi में, hindi मीडियम स्टूडेंटों के लिए। आज है 13 September 2019। तो चलिए देखते हैं आज के the Hindu newspaper की करंट अफेयर। और आज का क्वेश्चन जान लेते हैं पहले। तो आज का जो क्वेश्चन है वह है, इस क्वेश्चन का आंसर आपको जो छोटा वाला वीडियो आता है ऑब्जेक्टिव टाइप करंट अफेयर का, उसमें इसका आंसर मिल जाएगा। तो वह वीडियो 7 बजे आ जाता है, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो देख लें और वहां से आपको आंसर पता चले तो आंसर कमेंट बॉक्स में इसका आंसर जरूर दें। तो देखिए यहाँ पर जो ऑप्शन है वह देख लेते हैं। कौन सा देश global anti microbial resistance research and development hub का सबसे नया सदस्य बन गया है? ठीक है, तो ऑप्शन है यहाँ पर चीन, यूएस, भारत और बांग्लादेश। तो यह चार ऑप्शन है, इनका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दें। साथ ही वीडियो को लाइक जरूर करें, मोटिवेशन मिलता है, और हो सके तो hindi मीडियम स्टूडेंटों के साथ शेयर भी करें ताकि उनको भी फायदा हो सके। अब जो कल क्वेश्चन पूछा गया था उसका आंसर जान लेते हैं। तो इसका आंसर यहाँ पर है पीके सिन्हा। तो इन्हें अभी प्रधानमंत्री जी हैं जो हमारे यहाँ पर इनका मुख्य सलाहकार चुना गया है, तो यह पर्सन है। इसके अलावा जो हमारे एडिटोरियल पेजेस हैं जान लेते हैं कौन कौन सी न्यूज आज हमें डिस्कस करनी है। तो पहला वाला आर्टिकल यहाँ पर इंडिया और जो अमेरिका है इनके संबंधों की बात की जा रही है। ठीक है, इसके अलावा फिर यह वाला आर्टिकल भी, इसमें यहाँ पर अमेरिका और जो ईरान है इसके जो संबंध है इनकी बात की जा रही है। फिर जो अमेरिका है इसके घर की नीति की बात की जा रही है। तो तीनों आर्टिकल अमेरिका से जुड़े हुए हैं, तीनों में थोड़े नए पॉइंट आए हैं, तो तीनों को डिटेल में डिस्कस करेंगे एक दूसरे से रिलेट करके। इसके अलावा यहाँ पर जो मोटर व्हीकल संशोधन हुआ है तो उसके बारे में बातचीत की जा रही है, किस तरह से केंद्र सरकार यह बिल लाई है, यह कानून लाई है, लेकिन जो राज्य हैं वह यहाँ पर इस कानून को सही आसानी से यहाँ से लागू करने से मना कर रहे हैं। तो एक गतिरोध यहाँ पर छिड़ा हुआ है, तो जानेंगे उसको और यहाँ पर क्या स्थिति है इसके बारे में। फिर बात की जा रही है कांग्रेस पार्टी की। तो यहाँ पर जो कांग्रेस पार्टी है एक दलदल में फंसी है, ना तो यह उभर रही है और ना ही उसमें डूब रही है। तो जानेंगे क्यों और क्यों यह बात की जा रही है। उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी थोड़ी हमें आइडिया होना चाहिए कि हमारे देश की जो बड़ी बड़ी राजनीतिक पार्टियां हैं उनके अंदर क्या चल रहा है। फिर जैसा कि आज शुक्रवार है तो आज क्वेश्चन पूछा जाता है। तो क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि जो पब्लिक यूनिवर्सिटी है वह किसी खतरे के अंदर है क्या? जो हमारी सरकारी यूनिवर्सिटीज होती हैं, महाविद्यालय होते हैं, तो क्या आज के समय में यह खतरे में है?
तो इसके बारे में थोड़ा जानेंगे, थोड़ा इंपॉर्टेंट है तो थोड़ा इसको समझ लेंगे। फिर यह इम्पोर्टेंट नहीं होता है आर्टिकल, क्योंकि यहाँ पर बताया जाता है जो रिपोर्टर होते हैं वह अपनी स्टोरी सुनाते हैं किस तरह से वो रिपोर्ट लेने गए, उन्हें क्या क्या यहाँ पर परेशानी हुई रिपोर्ट लेने में, तो इम्पोर्टेंट नहीं होता है। फिर कार्टून सेक्शन देख सकते हैं, यहाँ पर अभी चंद्रयान 2 सफल विफल हो गए यहाँ पर। तो यहाँ पर एक तरीके से स्पीच दी जा रही है यहाँ पर कि चंद्रयान पूरी तरीके से विफल नहीं हुआ है, यह अभी सिर्फ उल्टा उलट गया है। तो यहाँ पर पब्लिक बैठी है तो पब्लिक यह सोच रही है कि हो सकता है यह उम्मीद कर रहे हैं अर्थव्यवस्था की अर्थव्यवस्था उल्टी है, अभी भी उम्मीद है कि अर्थव्यवस्था सीधी हो जाएगी, और यह चंद्रयान 2 की बात कर रहे हैं। तो इस तरह से देखिए लोगों के बीच में संशय जागा है, क्योंकि अर्थव्यवस्था भी धीमी है और यहाँ पर स्थिति सही नहीं है, तो लोग कहीं ना कहीं इससे रिलेट कर रहे हैं इन चीज़ों से। अब चलते हैं हम अपने पहले आर्टिकल की तरफ, जो कि हमारा अंतर्राष्ट्रीय आर्टिकल होता है। तो बात की जा रही है कार्ड पर यूएस ईरान, ठीक है, यूएस और ईरान। तो आपको बता दें कि यूएस है, ईरान परमाणु समझौता है, उससे रिलेटेड यहाँ पर बात की जा रही है। तो ईरान और यूएस की ही बात की जा रही है। तो देखिए अभी जैसे आपको पता होगा अमेरिका में 2020 में चुनाव होने वाले हैं। अब चुनाव के लिए मुद्दा चाहिए किसे, जो अमेरिका के करंट में राष्ट्रपति हैं डोनाल्ड ट्रंप। तो इन्हें कहीं ना कहीं मुद्दा चाहिए और एक रणनीतिकार के रूप में अपनी प्रतिष्ठा स्थापित करनी होगी। अगर इन्हें अगला चुनाव जीतना है तो कम से कम एक अच्छा राजनेता बन के बाहर आना पड़ेगा इन्हें, तभी जाकर यह जीत पाएंगे। पहले एक नाटकीय विदेश नीति सफलता की सख्त आवश्यकता है। तो कम से कम इनकी एक तो विदेश नीति सफल हो जाए, क्योंकि देखिए इनकी जितनी भी विदेश नीतियां हैं यहाँ पर असफल हुई हैं। चाहे आप उत्तर कोरिया में देख ले, किम जोंग के साथ इनने 2 मीटिंग कर चुके हैं, लेकिन यह मीटिंग सफल नहीं हुई, क्योंकि देखिए जो बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम है यहाँ पर उस पर कोई भी यहाँ पर मुद्दे पर सफलता नहीं मिली है। ना तो मिसाइलों को यहाँ पर डीन्यूक्लियराइज करने की बात कही गई है। तो यहाँ पर जो भी यहाँ पर रणनीति हुई है तो दोनों देश के बीच में कोई भी सहमति नहीं बनी। तो एक तो यह विफलता हो गई इनकी। दूसरी यहाँ पर देखिए अफगानिस्तान में तालिबान, तो अफगानिस्तान में तालिबान के साथ बहुत बातचीत हुई, बैठक हुई, बातचीत करना शुरू किया। तो जो तालिबान है इसके साथ भी अभी हमने 2 दिन पहले ही देखा, एक दिन पहले ट्रंप ने वार्तालाप करने से मना कर दिया है, अब कोई भी शांति वार्ता नहीं होगी। तो देखिए यहाँ पर यह भी यहाँ पर अशांति यहाँ पर फैली हुई है। और सबसे बड़ा कारण यह है देखिए चुनावों का कि 2016 में जब चुनाव हुए थे तो ट्रंप का चुनाव प्रचार में एक ही मुद्दा था, अमेरिका फर्स्ट, या तो अमेरिका फर्स्ट नीति अपनाएंगे, साथ ही जो अमेरिका के यहाँ पर सैनिक हैं जो दूसरे देशों में जैसे कि अफगानिस्तान में फंसे हुए हैं, इन सबको वापस लाना है। तो यह इनका मुद्दा था और तालिबान का इसीलिए यहाँ पर बातचीत करने की बात भी की गई थी। अब देखिए 2-3 यहाँ पर मुद्दे हो गए, तो इनसे तो यह दो विदेशी नीति है विफल हो गई है। कहीं ना कहीं जो विफल नीति हो गई तो यही माना जाता है कि आप एक अच्छे नेता नहीं हैं क्योंकि आप एक भी नीति सफल नहीं कर पाए। तो अब ले देकर बची है एक ही नीति, ईरान परमाणु नीति। तो ठीक है, अब यह नीति बची है, अगर इसके साथ कुछ होता है तो इन्हें नुकसान हो सकता है। तो इसलिए एकमात्र क्षेत्र बचा है जो छोड़ता है जहां ट्रंप अपनी कूटनीति निपुणता का प्रदर्शन कर सकते हैं। तो अब मात्र एक ही क्षेत्र बचा है जहां पर यह अपनी कूटनीति दर्शा सकते हैं, अपने आप को एक अच्छा राजनेता यहाँ पर प्रदर्शित कर सकते हैं। अब श्री ट्रंप के कुछ करीबी सहयोगी, ठीक है, अभी देखिए, अब देखिए जैसे देखिए 2016 में बन के आई थी नीति, 2016 में यह चुनाव जीत कर आए, तो उस टाइम से अभी तक नीति सफल क्यों नहीं हो पाई? तो उसके कुछ कारण थे। उसके कुछ कारण क्या थे देखिए, एक तो इनके जो मुख्य राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार जॉन बोल्टन थे, तो इनके कारण यह नीति लंबे समय से चली आ रही थी। इनके कारण जो सलाहकार थे इनने यहाँ पर सलाह दी थी कि हमें परमाणु नीति से बाहर हटना चाहिए, परमाणु नीति को अपनाना नहीं चाहिए। तो इन्हें अभी हाल ही में बर्खास्त कर दिया गया है, इन्हें राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के पद से हटा दिया गया है। तो अब यहाँ पर उम्मीद की जा रही है कि अब जब यह हट गए हैं तो यहाँ पर नीतियां बदलेंगी और यहाँ पर जो ट्रंप हैं यहाँ पर ईरान के साथ अलग से यहाँ पर व्यवहार करेंगे। ठीक है, अब अगर हम बात करें जॉन बोल्टन की, तो देखिए यह ऐसे सुरक्षा सलाहकार थे जिनकी नीति थी जो ईरान में शासन परिवर्तन की वकालत करते थे कि ईरान के खिलाफ जो हमारी नीति है उसे बदलना चाहिए, भले ही बल द्वारा क्यों ना हो। ये तो सोचते थे कि हमें जैसे तैसे हो सके तो ईरान पर कंट्रोल करना चाहिए, चाहे बल से करें या फिर अपनी नीतियों से करें। लेकिन ट्रंप ने साफ माना था कि वह कोई भी युद्ध नहीं चाहते हैं, वो कोई भी युद्ध वगैरह नहीं करेंगे खुले में। तो यह ट्रंप के द्वारा माना गया था। अभी हाल ही में क्या हुआ था, G7 summit हुई थी, तो यहाँ पर G7 summit में जो यहाँ पर राष्ट्रपति जो थे फ्रांस के, फ्रांस में ऑर्गेनाइज की गई थी, तो एम्यूएल मैक्रोन थे जो, इन्होंने यहाँ पर ईरान के जो विदेश मंत्री थे, इन्हें कौन थे, जवाद ज़रीफ, तो इन्हें यहाँ पर बियारिट्ज में बुलाया था, इन्हें आमंत्रित दिया था ताकि यहाँ पर अमेरिका के साथ भी बातचीत हो सके और जो भी यहाँ पर नीति है उसको फिर से यहाँ पर कुछ नया आयाम दिया जा सके। तो यहाँ पर आप देखें, यहाँ पर फैसला निकल कर आया था, राष्ट्रपति मैक्रोन ने कहा था, इन्होंने घोषणा की थी कि जल्द ही जो अमेरिका के राष्ट्रपति ट्रंप हैं और ईरान के जो यहाँ पर राष्ट्रपति हैं रूहानी जी, इनकी बैठक होगी। ठीक है, आप एक बार चेक कर लें राष्ट्रपति हैं कि यहाँ पर प्रधानमंत्री हैं। ठीक है, तो थोड़ा सा ऐसा आपको पता होना चाहिए, थोड़ा आप जाकर सर्च करके देखें। ठीक है, तो जो रूहानी है ईरान के लीडर हैं, लीडर बोल देते हैं अभी फिलहाल में, ठीक है, तो इनके साथ अभी बैठक होगी। श्री रूहानी ने संकेत दिए थे कि बैठक तभी होगी, अमेरिका के साथ बातचीत तभी होगी जब वह जो इनकी परमाणु शर्तें हैं 2018 में इनको मान लेंगे और इनके ऊपर जो प्रतिबंध लगाए गए हैं इनको हटा देंगे। तो यहाँ पर जो भी प्रतिबंध लगाए गए हैं अमेरिका के द्वारा ईरान पर, उन्हें हटा दिया जाएगा, तभी जाकर बातचीत होगी तो जो परमाणु समझौता है इससे रिलेटेड। ठीक है, तो यह इनके द्वारा कहा गया था। साथ ही अब दूसरा पॉइंट देखिए, ईरान के खिलाफ जो भी राजनीति चल रही है, जो भी यहाँ पर नीतियां अपनाई जा रही हैं, उसके दो कारण हैं मुख्य रूप से। एक तो हो गया इसराइल, दूसरा हो गया जॉन बोल्टन। अब हमें यहाँ पर मैप में देखने की जरूरत है। देखिए आप यहाँ पर आपको मैप में इंडिया नजर आ रहा होगा, थोड़ा सा अगर हम जूम करें यहाँ पर तो देखिए इस तरफ यहाँ पर आपको ईरान नजर आ जाएगा, अरेबियन सी हो गया, पर्शियन गल्फ हो गया, Gulf of Aden, Red Sea. ठीक है, आप यहाँ से यूरोप भी जा सकते हैं। तो यहाँ पर हो गया ईरान। अब आपको यहाँ पर इसराइल इस तरफ नजर आ रहा होगा, थोड़ा सा और जूम कर लेते हैं तो आपको क्लियर नजर आ जाएगा। देखिए ईरान, इराक हो गया, सीरिया, लेबनान हो गया, जॉर्डन, इसराइल। तो इसराइल का यहाँ पर सपोर्ट मिलता है अमेरिका को। अमेरिका का एक अच्छा मित्र है इसराइल कहें हम तो, और ईरान एक तरीके से इनका दुश्मन बन जाता है फिर। तो ईरान है और इसराइल, तो इसराइल के कारण ही यहाँ पर कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होती रहती है अमेरिका और इसके सब बीच में। तो अभी यहाँ पर देखिए जॉन बोल्टन को तो यहाँ पर पद से ही हटा दिया गया है, अब बचा इसराइल। तो इसराइल में यहाँ पर जो सीधी मुठभेड़ के दो प्रमुख बाधाएं हैं, यानी कि जो ईरान है और अमेरिका और ईरान के बीच में जो भी मुठभेड़ चल रही है उसके दो पहलू हैं, ईरान और यह। तो जॉन बोल्टन हट चुके हैं, अब जो इसराइल है, इसराइल के जो प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू हैं, ट्रंप ने इनसे घनिष्ठ संबंध के बावजूद इनसे बातचीत की है, बातचीत करने की बात कही गई है, आगे मीटिंग की जाएगी ताकि जो ईरान नीति है, जो ईरान के खिलाफ नीति चल रही है उसको बदला जा सके। तो यहाँ पर इसराइल के जो प्रधानमंत्री हैं इनसे भी बातचीत होगी। अमेरिकी राष्ट्रपति को यह नहीं बताना कि कब मिलना है, तो अभी यह निश्चित नहीं हुआ है कि यह बेंजामिन नेतन्याहू हैं जो यहाँ पर इसराइल के प्रधानमंत्री, इनसे कब मिलेंगे, बैठ के बातचीत होगी ताकि जो ईरान नीति है इसको यहाँ पर बदला जा सके। अब बात करें 10 सितंबर को राज्य के जो सचिव हैं माइक पॉम्पियो, तो यहाँ पर देखिए अमेरिका के जो राज्य सचिव हैं यहाँ पर माइक पॉम्पियो, तो इन्होंने कहा है कि आने वाले समय में यहाँ पर श्री ट्रंप और रूहानी के बीच में एक बैठक इस महीने न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र महासभा में संपन्न की जाएगी। तो एक मौका है यहाँ पर दोनों लीडर का आपस में मिलकर बातचीत करने का और जो भी यहाँ पर मतभेद हैं उनको मिटाने का। इस तरह की बैठक भले ही यह सभी विवादास्पद द्विपक्षीय मुद्दों को तुरंत हल नहीं करे। तो देखिए इस तरह की बैठक है, हो सकता है कि सभी मुद्दे हल ना हो, हो सकता है कुछ मुद्दे हल हो, थोड़ी बहुत बातचीत हो, लेकिन कम से कम जो नीति है आज के समय में, जो एक दूसरे के ऊपर दबाव डला हुआ है, एक दूसरे के खिलाफ यहाँ पर तनाव है, कम से कम उसको कम करने की यह नीति होगी। तो यह हमारा कंप्लीट आर्टिकल था। इस तरह से अमेरिका यहाँ पर नीति में बदलाव कर रहा है, तो थोड़ा आइडिया होना चाहिए, अगर कुछ भी बदलाव होते हैं तो यह हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब बात करते हैं अमेरिका से ही रिलेटेड एक और आर्टिकल की। तो यहाँ पर बात की जा रही है ट्रंप, जो ट्रंप हैं चुनकर आए थे, तो इन्होंने एक नीति अपनाई थी यहाँ पर अमेरिका फर्स्ट, यानी कि अमेरिका के जो नागरिक हैं इनको यहाँ पर प्रायोरिटी दी जाएगी, उन्हें ही आगे रखा जाएगा। इसके लिए इन्होंने क्या किया, जो प्रवासी थे यानी कि बाहर से आकर अमेरिका में रह रहे थे लोग, इनके खिलाफ जोरदार तरीके से पीछे हट रहे थे, यानी कि मतलब इन्हें पीछे हटा रहे थे। साथ ही अमेरिका की अदालतें इस संबंध में फैसला कर रही हैं। ठीक है, तो जैसे ही इनने नीति अपनाई, जो प्रवासियां हैं इन्हें बाहर निकालना है, अमेरिका से बाहर निकालना है, इन्हें नहीं रखना है, तो ऐसा कुछ फैसला ट्रंप के द्वारा लिया गया और इस फैसले की समीक्षा अदालतें अमेरिका की कर रही हैं और इनके फैसले भी आ रहे हैं। इस हफ्ते एक अमेरिकी जो सुप्रीम कोर्ट है इनने फैसला सुनाया है कि जो मध्य और लैटिन अमेरिका के प्रवासी हैं तो वास्तव में दुनिया के अन्य हिस्सों से मैक्सिको के लिए शरण प्राप्त करते हैं। ठीक है, तो देखिए आप मैप में देखें तो आपको वहां पर समझ में आएगा। तो देखिए यहाँ पर हम अमेरिका की तरफ चलते हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको अमेरिका नजर आ जाएगा, ऊपर होगा कनाडा, बीच में हो गया अमेरिका, मैक्सिको। तो देखिए यहाँ पर स्थिति बहुत खराब है इस वाले एरिया में, पूरा ब्राजील वाला हो गया, ये पूरा गरीब देश है, यहाँ पर पूरे आइलैंड हो गया, जो वेनेजुएला देख सकते हैं यहाँ पर स्थिति सही नहीं है, मैक्सिको हो गया। तो यह जो देश है यहाँ पर छोटे छोटे से, यहाँ से लोग अमेरिका में चले जाते हैं क्योंकि अमेरिका में ज़्यादा व्यापार मिलता है, जीवन स्तर अच्छा है, एजुकेशन अच्छी है, मेडिकल फैसिलिटी है, तो इसलिए इस तरफ से लोग यहाँ से मैक्सिको से होते हुए अमेरिका में प्रवेश कर जाते हैं, इस वाले इलाके में, बॉर्डर वाले यहाँ इलाके में। ठीक है, तो अब इस वाले इलाके से जो शरणार्थी आते थे उनको रोकने के लिए ट्रंप प्रशासन ने नीति बनाई थी। अब उस नीति को हरी झंडी दे दी गई है इस हफ्ते सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। तो जो सुप्रीम कोर्ट है वह भी ट्रंप को यहाँ पर सपोर्ट कर रहे हैं। साथ ही अगर आप देखें इस साल जुलाई की अगर हम बात करें तो सुप्रीम कोर्ट ने श्री ट्रंप के देश की दक्षिण सीमा के लिए, तो देखिए यहाँ पर जो दक्षिण सीमा है यही इसी की बात की जा रही है, तो इसके लिए ट्रंप के साथ दीवार, तो ट्रंप ने यहाँ पर कहा था कि हम मैक्सिको, यहाँ से बड़े लेवल पर क्या होता है, स्मगलिंग वगैरह होती है, ड्रग्स वगैरह की तस्करी की जाती है, तो इस बॉर्डर पर एक दीवार उठाने की बात कही गई थी इनके द्वारा। जब यह चुनाव जीत कर आए थे तब भी कहा गया था कि हम इस यहाँ पर दीवार वगैरह उठा देंगे। तो यहाँ पर क्या हुआ था, जो यहाँ की अमेरिकी की कांग्रेस है, इन्होंने अभी 2.5 बिलियन डॉलर पुनर्निर्देशित किए थे, व्हाइट हाउस के द्वारा इन्हें अधिकृत किए गए थे ताकि आप यहाँ पर दीवार वगैरह उठा सकें। साथ ही अब अदालतें भी उनकी जो यह नीति है उसको उपज दे रही हैं, उसको हरी झंडी दे दी गई है।
साथ ही आगे बात करें अगर हम तो यहाँ पर डिपार्टमेंट ऑफ होमलैंड सिक्योरिटी, तो यहाँ पर इनकी भी एक नीति निकल कर आई थी डिपार्टमेंट ऑफ होमलैंड सिक्योरिटी की। इन्होंने वर्षों के विवादास्पद पारिवारिक अलगाव, इसको समाप्त करने के लिए, जो वर्षों से चला आ रहा था पारिवारिक अलगाव था, वर्षों पूर्व से विवादास्पद था, तो इसमें क्या होता है कि जो बच्चे सहित प्रवासी परिवार को अनिश्चित काल के लिए एक नए विनिमय की घोषणा की थी। तो यहाँ पर जो बच्चे थे उनको माता पिता से अलग करके रखा जा रहा था, लगभग 20 दिनों की हिरासत में अलग से रखा गया था। तो इस तरह से नीति अपनाई थी, क्योंकि देखिए बच्चे थे उनके माता पिता से भी अलग कर दिया गया था, तो बहुत बड़े लेवल पर यहाँ पर क्रिटिसिज्म हुआ था इस नीति का। तो कुछ इस तरह की नीति यहाँ पर अपनाई गई है। इसके अलावा अगर बात करें यहाँ पर आज के समय में लगभग 37,500 से अधिक प्रवासी मैक्सिको की जो बॉर्डर है यहाँ पर माइग्रेट होकर प्रोटेक्शन प्रोटोकॉल का सामना कर रहे हैं। तो यहाँ पर रोका जा रहा है इन्हें, इस बॉर्डर पर आगे नहीं बढ़ने दिया जा रहा है और यहाँ पर रुके हुए हैं। तो इससे एक ही बात घोषित होती है यहाँ पर कि देखिए प्रत्येक राष्ट्र को अपनी सीमाओं को अघोषित रूप से पर्याप्त मात्रा में प्रवेश से बचाने का, प्रवास से बचाने का अधिकार है। देखिए सबको यहाँ पर संकट की स्थिति में अपने देश की यहाँ पर जो स्थिति है उसको सुरक्षित करने के लिए अधिकार है कि वह अपने यहाँ पर नियम बना सके, बाहर से आ रहे लोग उनको रोक सकें हैं। लेकिन आप देखिए कि यहाँ से जो लोग आ रहे हैं उनकी स्थिति खराब है, कम से कम अमानवीय व्यवहार तो ना करें उनके साथ, कम से कम उन्हें कुछ समय के लिए रखें, उनके लिए कुछ नीति बनाकर रखें। तो इस तरह से कुछ अपना सकते हैं, कुछ मानवता यहाँ पर दिखा सकते हैं। तो यह है यहाँ पर राइटर का तर्क है। अब चलते हैं अपने अगले आर्टिकल की तरफ। यह आर्टिकल कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पर बात की जा रही है इंडिया और जो अमेरिका है इसके संबंध के बारे में। तो देखिए बोल्टन, जॉन बोल्टन राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार थे अमेरिका के, अब हट चुके हैं। तो अब यहाँ पर जो नीतियां चल रही थी विदेशों के साथ, तो कहीं ना कहीं इनका हस्तक्षेप रहता था नीतियों में, तो यह यहाँ पर सलाह देकर नीतियां बनवाते थे। अब यह जा चुके हैं तो हो सकता है भारत और ट्रंप प्रशासन है इनके बीच में नीतियां बदलें, इनकी जो गतिशीलता है इसमें कुछ बदलाव आए। साथ ही अमेरिका के साथ अपने संबंधों को निर्धारित करने की अनुमति नहीं देनी चाहिए। अब भले ही यह चले गए हैं, लेकिन अब नियम नियमित बदले जाएंगे, नए सुरक्षा सलाहकार आएंगे, उनका कुछ अलग रवैया रहेगा। तो यहाँ पर ऐसी स्थिति होगी। तो भारत को यहाँ पर फूंक फूंक पर कदम चलने की आवश्यकता है, क्योंकि देखिए कुछ भी यहाँ पर स्थिति हो सकती है, अच्छी हो सकती है, गड़बड़ हो सकती है। तो यहाँ पर देख रेख कर कर ही चलना चाहिए, एकदम से अनुमति नहीं देनी चाहिए कोई भी संबंध निर्धारित करने के लिए, सोच समझ कर यहाँ पर विचार करना चाहिए। साथ ही अमेरिकी राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार जॉन बोल्टन, जिन्हें अभी राष्ट्रपति जी के द्वारा हटा दिया गया है, साथ ही अधिकांश विश्व राजनीतियों में बहुत दुख नहीं है। जब इन्हें हटाया गया है तो अगर दुनिया भर की बात की जाए, विश्व की जो राजधानियां हैं, किसी को भी दुख नहीं हो रहा है, किसी को बुरा नहीं लग रहा है कि इन्हें हटाया गया है, सबको अच्छा है कि इन्हें हटाया गया है, क्योंकि देखिए बड़ी बड़ी जो नीतियां हैं इनके द्वारा यहाँ पर चलाई गई हैं।
जैसा कि आप देख सकते हैं ईरान के साथ शत्रुतापूर्ण नीति, जैसा कि अभी हमने ऊपर डिस्कस किया, तो ईरान के खिलाफ जो नीति चलाई गई थी किसके द्वारा चलाई गई थी, किसके द्वारा यहाँ पर बनाई गई थी, जॉन बोल्टन के द्वारा। फिर रूस के साथ प्रतिबंध, चीन के साथ व्यापार युद्ध, अफगानिस्तान के साथ वार्ता का विरोध करना है, यानी कि तालिबान के साथ वार्ता ना करना, विरोध करना, साथ ही यहाँ पर सैन्य कार्रवाई करना, यह इनका यहाँ पर विचार रहता था। उत्तर कोरिया की बात करें तो नेता किम जोंग के साथ और वेनेजुएला के शासन परिवर्तन के लिए धक्का। तो देख सकते हैं इस तरह से इनके द्वारा नीतियां अपनाई गई हैं दुनिया भर की जो देश हैं उनके साथ। साथ ही अगर बात करें बहुपक्षीय संस्थानों और समझौतों पर, देखिए बहुपक्षीय जो संस्थान है और जो समझौते थे अमेरिका के दूसरे देशों के साथ, तो उस पर भी इनके द्वारा हस्तक्षेप किया गया है। पहला तो देखिए मानव अधिकार परिषद और यूनेस्को से अमेरिका के बाहर निकलने की वकालत। तो इनके द्वारा कहा गया था कि अमेरिका को मानव अधिकार परिषद है और यूनेस्को है, इससे बाहर निकलना चाहिए। इसके अलावा ईरान के साथ बहुदलीय परमाणु समझौते को रद्द करना की अध्यक्षता करना, तो जो परमाणु समझौता था ईरान के साथ उसको भी यहाँ पर रद्द करने की अध्यक्षता की गई है। तो ये बड़े बड़े जो फैसले हैं, बड़े बड़े जो नीतियां हैं, इसमें इनके जो जॉन बोल्टन थे इनके द्वारा कहीं ना कहीं हस्तक्षेप किया गया है। इसके अलावा एक और बड़ी यहाँ पर न्यूज है, लाइन है, आप देख सकते हैं, मॉस्को यानी कि रूस के साथ जो अमेरिका की 1987 की इंटरमीडिएट रेंज न्यूक्लियर फोर्सेज है, संधि है, यह भी हट रही है। तो कहीं ना कहीं बड़े लेवल पर यहाँ पर नीतियां खत्म हो रही हैं और उन्हें खत्म किया जा रहा था। तो अब ये उम्मीद यह है कि वह चले गए हैं तो यह काम रुक जाएगा। साथ ही अब बात करें इंडिया की, तो उनका अंतिम कार्य देखिए, जॉन बोल्टन का एक अंतिम कार्य अच्छा रहा जिसमें भारत को यहाँ पर थोड़ा फायदा दिखा, भारत को इसमें राहत मिली थी। तो देखिए उनने दुनिया भर के साथ कैसे ही नीति क्यों ना अपनाई हो, लेकिन इंडिया के लिए कुछ अच्छी नीति अपनाई। उन्होंने क्या किया था, पाकिस्तान समर्थित तालिबान के साथ अमेरिका का समझौता रद्द कर दिया था। जो तालिबान का समझौता था वह रद्द किया गया था। तो इंडिया में जो आतंकवादी गतिविधियां होती हैं उनके लिए कहीं ना कहीं रुकावट पैदा की गई थी जॉन बोल्टन के द्वारा। नई दिल्ली को व्हाइट हाउस और मंत्रिमंडल के सभी परिवर्तनों पर गहरी नजर रखनी चाहिए। तो देखिए अगर अमेरिका में कुछ भी होता है, हम आर्टिकल इसलिए डिस्कस कर रहे हैं कि देखिए अमेरिका बहुत बड़ी पावर है, यहाँ पर विश्व लीडर बनकर चल रहा है आज के समय में। तो कुछ भी उथल पुथल होती है, कोई भी राजनीतिक उथल पुथल होती है, आर्थिक उथल पुथल होती है या फिर सैनिक उथल पुथल होती है, तो उन सब पर हमें नजर रखनी होती है। क्योंकि देखिए बड़ा लीडर है, कुछ भी हो सकता है, कहीं भी यहाँ पर चीजें हो सकती हैं गड़बड़, इसलिए हमें इन सब पर नजर रखनी चाहिए, ताकि साथ ही जो सरकार है इसको भी यहाँ पर नजर रखनी चाहिए। हालांकि सरकार तो ऑलरेडी रखी रहती है।
और हम भी यहाँ पर डिस्कस कर ही रहे हैं, तो हमें पता होना चाहिए कि कहाँ पर क्या चल रहा है। अमेरिकी नीति में स्थिरता की उम्मीद करना एक मूर्खता है। देखिए अमेरिका की जो नीतियां हैं, राजनीति है, यहाँ पर उथल पुथल चलती रहती है। चलो राजनीति तो ठीक है कि यहाँ पर 5 साल के लिए राष्ट्रपति बनकर आ गए, लेकिन जो अंदर की नीतियां हैं, राष्ट्रपति की जो शासन है, कैबिनेट है, उसकी नीति की अगर स्थिरता की बात करें तो यह मूर्खता होगी। क्योंकि देखिए जब से यहाँ पर ट्रंप आए हैं, ट्रंप ने पदभार संभाला है 2017 के बाद से, तो अगर आप देखें तो हालांकि 2016 में आ गए थे, लेकिन हम डिस्कस कर रहे हैं 2017 से नीतियों में जो बदलाव हुआ उसकी बात। तो देखिए श्री ट्रंप ने भर्ती है जो उनमें छटनी की है, बहुत सारे लोगों को यहाँ पर भर्ती की है, बहुत सारे लोगों को यहाँ पर पदों से हटाया गया है। जैसे कि आप देख सकते हैं जो उनके राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं 4 बार बदले जा चुके हैं, और रक्षा सचिव हैं 3 बार बदले जा चुके हैं, और जो राज्य सचिव हैं वह 2 बार बदले जा चुके हैं। तो इस तरह से यहाँ की जो नीतियां हैं उसमें स्थिरता नहीं है। अब हम उम्मीद भी नहीं कर सकते कि स्थिरता होगी, क्योंकि वो यहाँ पर घड़ी घड़ी यहाँ पर बदलते रहते हैं अपनी नीतियां। अगर ये आगे बात करें भारत अमेरिका के साथ अपने द्विपक्षीय संबंधों या अन्य संबंधों को इस तरह के तरल गतिशील द्वारा निर्धारित करने की अनुमति नहीं देगा। तो देखिए जिस तरह से नीतियां चलती हैं, अमेरिका की नीतियां चलती हैं, तो हमें अनुमति नहीं देनी चाहिए आसानी से यहाँ पर कोई भी संबंध बनाने के लिए, या द्विपक्षीय संबंधों से रिलेटेड या कोई भी संबंध है उनके लिए सोच विचार करके काम करना चाहिए। जिस तरह से आप देख सकते हैं ईरान के साथ संबंध है, देखिए इंडिया और ईरान अच्छे खासे मित्र हैं। यहाँ पर आप अगर मैप में देखें तो हम बड़े लेवल पर यहाँ पर ईरान से तेल वगैरह लेते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यह हो गया इंडिया, यहाँ पर पाकिस्तान के थोड़े से आगे आपको ईरान नजर आएगा। यहाँ पर हमने चाबहार पोर्ट भी यहाँ पर डेवलप किया है, तो इसको थोड़ा देख सकते हैं, एक सेकेंड। तो यहाँ पर गल्फ ऑफ ओमान हो गया, यहाँ पर आपको नजर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप नेट थोड़ा स्लो हो गया है, तो यहाँ पर आपको नजर आ जाएगा। तो यह हमारी नीति थी ताकि हम यहाँ पर जाकर व्यापार कर सकें आसानी से, और हम यहाँ बड़े लेवल पर तेल खरीदते हैं। यहाँ पर चाबहार पोर्ट डेवलप किया है ताकि हम सेंट्रल एशिया में जाकर व्यापार कर सकें, अपना जो एजेंडा है वह चला सकें। लेकिन अमेरिका के द्वारा क्या किया गया था, हमारे ऊपर प्रतिबंध लगा दिए गए थे कि हम ईरान के साथ व्यापार नहीं कर सकते हैं, तो यह किया गया था। साथ ही चीन हो, रूस हो, इराक या तुर्की हो, इसके इस तरह तेल प्रतिबंधों के मुद्दे पर स्वयं की वकालत करने को रखता है। तो इंडिया को कम से कम ऐसी नीति बनानी चाहिए कि अगर आगे चलकर हमारे ऊपर प्रतिबंध लगाता है अमेरिका या हम ईरान से तेल खरीदने से मना करता है, तो ऐसे मुद्दों की हम वकालत स्वयं कर सकें। हम यहाँ पर वकालत भी नहीं कर पाते हैं। अमेरिका ने अगर हमारे ऊपर सैंक्शन लगाए हैं तो हमें उन सैंक्शन को मानना पड़ जाता है, क्योंकि देखिए अमेरिका से हमारा बहुत बड़ा व्यापार चलता है।
तो इसलिए हमें यहाँ पर कहीं ना कहीं झुकना पड़ता है। कम से कम ऐसा तो हो कि हम यहाँ पर बोल सके कि नहीं हमें बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है, हम यहाँ पर आपके प्रतिबंध नहीं मानेंगे, तो कुछ ऐसा कर सके, इसलिए ऐसा करना चाहिए। अब बात करें भारत को अमेरिका के साथ अपने रणनीतिक और आर्थिक संबंधों का निर्माण करना चाहिए। तो वही बात है कि अब नीतियां बदल सकती हैं, यहाँ पर सिनेरियो चेंज हो रहा है, अभी चुनाव होंगे अमेरिका में, नई सरकार बनकर आएगी, नए राष्ट्रपति चुने जाएंगे, भले ही वह ट्रंप ही क्यों ना चुनकर आए। तो यहाँ पर अब नई नीतियां बनाने की बात की जा रही है। और इसके लिए बात करें अगर अभी करंट 2019 में, तो प्रधानमंत्री मोदी जी इसी महीने अमेरिका की यात्रा पर जाने वाले हैं और अमेरिकी राष्ट्रपति से मिलने वाले हैं। तो यहाँ पर नए आयाम हैं जिन्हें यहाँ पर खोल सकता है भारत, और एक अच्छा मौका है यहाँ पर अभी, तो इसका लाभ उठाना चाहिए भारत को। तो यह तो हमारा था अंतर्राष्ट्रीय आर्टिकल। अब बात करते हैं हम राष्ट्रीय आर्टिकल की। तो हमारा जो राष्ट्रीय आर्टिकल है वह है यहाँ पर मोटर व्हीकल संशोधन अधिनियम 2019। तो यह अभी कानून बनकर आया है, 1 सितंबर से लागू भी हो गया है, जिसमें सड़क जो नियम है उनका उल्लंघन करने के लिए कठोर दंड है। ठीक है, नए नियम बनकर आए हैं, यहाँ पर पेंशन है, यहाँ पर लोगों का अगर एक्सीडेंट हो जाता है तो उसके लिए मापदंड दिए गए हैं, उनको किस तरह से उनका यहाँ पर हर्जाना दिया जाएगा। तो कुछ नए नियम हैं। साथ ही अगर कोई यहाँ पर सड़क नियमों का उल्लंघन करता है तो उनके लिए कठोर दंड है। तो इस तरह के नियम हैं। तो ऐसे जो नियम है काफी कठोर है, यानी कि आप देख सकते हैं 15-15, 20 हजार रुपये आपको जुर्माना लग रहा है कहीं अगर आपने उल्लंघन किया है, हेलमेट नहीं पहना, सीट बेल्ट नहीं लगाया है, तो इस तरह से कड़े दंड है यहाँ पर, जिसके लिए जो राज्य सरकारें हैं जुर्माना की मात्रा को मानने से कम करने या यहाँ तक कि नए प्रावधानों को अस्वीकार करने के लिए संघर्ष उत्पन्न कर रही है। तो देखिए, केंद्र सरकार ने कानून बनाया, लेकिन राज्य सरकार बोल रही है एक तो जुर्माना बहुत अधिक है और प्रावधान ऐसे हैं कि जो हमारे राज्य में हम लागू नहीं करेंगे। तो इसलिए एक संघर्ष बना हुआ है केंद्र और राज्यों के बीच में। अगर हम बात करें राज्यों की, तो गुजरात ने कहा है कि जुर्माना में भारी कटौती की घोषणा की है, यानी कि जुर्माना बहुत अधिक है, इससे भ्रष्टाचार वगैरह बढ़ सकता है और यहाँ पर लोगों को नुकसान भी हो सकता है। तो यहाँ पर यह बात की जा रही है, तो इसका पॉइंट है। पश्चिम बंगाल ने भी कहा है कि उच्च दंड है और इसे लागू करने से इनकार कर रहा है। कर्नाटका, केरला में प्रावधानों को कम कठोर बनाने की संभावना का अध्ययन किया जा रहा है। तो यहाँ पर केरला और कर्नाटका अध्ययन कर रहे हैं कि जो प्रावधान है उनको थोड़ा सा संभावनाओं को उनको थोड़ा अध्ययन किया जाए ताकि जो प्रावधान कठोर है उनको ढीला किया जाए, उनको आसान बनाया जाए। साथ ही अन्य सावधानी से जुड़े लोग आगे बढ़ रहे हैं, अन्य राज्य भी यहाँ पर अपना एनालिसिस कर रहे हैं। चालकों ने जो चालक हैं इनने पुलिस द्वारा जुर्माने लगाने पर नाराजगी के साथ प्रतिक्रिया व्यक्त की। तो देखिए यहाँ पर चालक, देखिए मान के चलिए एक व्यक्ति का हमने आर्टिकल देखा था कुछ दिन पहले कि उसकी स्कूटी तो है 10,000 की, उसे फाइन लग रहा है 15,000 का। एक व्यक्ति ने तो सड़क पर ही स्कूटी जो उसकी बाइक थी उसको यहाँ पर जला दिया था। तो इस तरह से लोग यहाँ पर हैं जो नाराजगी व्यक्त कर रहे हैं। देखिए, और लोगों की नाराजगी व्यक्त करना स्वाभाविक है, क्योंकि यहाँ पर आप देखें क्योंकि देखिए, अगर फाइन लग रहा है तो हमें उतनी ज़्यादा सुविधा मिलनी चाहिए। अगर आप कहीं पर जाकर पैसे दे रहे हैं तो आप उम्मीद यही रखते हैं कि आपको उतनी अच्छी सुविधाएं मिलेंगी। तो देखिए, ना तो हमारे यहाँ पर सड़क है, ना बुनियादी ढांचे हैं, ना तो हमारे यहाँ पर जो यहाँ पर सिग्नल सिस्टम होता है सही से फॉलो किया जाता है। तो इस तरह की चीज़ें होती हैं। तो कम से कम बुनियादी ढांचा सीधे सही करें, सड़कें सही बनाएं, आप ब्रिज बनाएं, तो लोगों को परेशानी ना होगी। तो लोग आसानी से यहाँ पर क्या करेंगे, आपको फाइन देंगे, टैक्स देंगे। लेकिन आप सुविधा देते नहीं हैं, आप लेते रहते हैं और आप यहाँ पर नियम कानून और कड़े बनाते जाते हैं। तो इसलिए यहाँ पर लोगों में गुस्सा रहता है। और इसके चलते ही यहाँ पर नितिन गडकरी जी हैं जो इन्होंने तर्क दिया है कि देखिए, जो नए नियम कानून बनाए गए हैं इनका मकसद पैसा इकट्ठा करना नहीं है, इनका मकसद है लोगों की सुरक्षा, ताकि लोग सुरक्षित रहें, सेफ रहें। और इन्होंने एक तर्क और दिया है कि अगर आप 2017 की रिपोर्ट देखें तो यहाँ पर लगभग 1,47,913 लोग सड़क दुर्घटनाएं मारे गए। तो बड़े लेवल पर सड़क दुर्घटनाएं होती हैं इंडिया में, बहुत ज़्यादा मौतें हो जाती हैं, आप देख सकते हैं आंकड़े। तो कम से कम इन आंकड़ों को सुधारा जाए, तो इस लक्ष्य से यहाँ पर नए नियम बनाए गए हैं ताकि आंकड़ों में बदलाव आए, लोगों को यहाँ पर सुविधा मिल सके। इसका उद्देश्य यही है कि लोगों के मन में डर रहेगा कि अगर वह हेलमेट लगा के नहीं जाएंगे, सीट बेल्ट नहीं बांधेंगे, या फिर लाइसेंस नहीं उनके पास, या फिर ट्रिपल तीन लोग बाइक पर बैठ कर जा रहे हैं, तो वह डरेंगे कि अगर पकड़े गए तो फाइन बहुत ज़्यादा लग जाएगा। तो कम से कम एक डर भय पैदा हो जाए लोगों के अंदर, ताकि ऐसी प्रक्रिया ना करें। हालांकि यह सब है लोगों के लिए, भले ही लोग इसके लिए अपना यहाँ पर प्रदर्शन दिखा रहे हैं। इसके अलावा परिवहन मंत्रालय की बात करें तो यह क्या कर सकते हैं आज के समय में, जो आरटीओ सेवाएं हैं इनको इलेक्ट्रॉनिक डिलीवरी में अनिवार्य बना सकते हैं, ताकि लोगों को यहाँ पर ज़्यादा परेशानी ना हो। आसानी से इलेक्ट्रॉनिक हो जाएगा तो आसानी से चीज़ें उपलब्ध हो जाएंगी परिवहन से रिलेटेड। साथ ही जो यूपीए के ज़माने के नियम कानून हैं उनको थोड़ा और बदलने की ज़रूरत है। जैसे देखिए, जो सरकारी वाहन होते हैं या फिर जो वीआईपी लोग होते हैं वह सड़कों के जो कानून है उनकी अनदेखी करते हैं। मान के चलिए यहाँ पर ट्रैफिक लगा है, कहा जा रहा है कि मंत्री की गाड़ी आ रही है इसलिए ट्रैफिक रुका हुआ है, कोई वीआईपी आ रहा है आसानी से कानून वगैरह तोड़ के जा रहा है, पुलिस वाले वीआईपी को आसानी से छोड़ देते हैं, ट्रैफिक पुलिस होती है जो। तो इन नियम कानूनों को भी बदलने की जरूरत है। क्योंकि देखिए, जो पुरानी संस्कृति है इसको समाप्त करना चाहिए, साथ ही नागरिकों को उनका पालन करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। तो नागरिकों को कम से कम यहाँ पर इतना जागरूक कर दें, इतना सक्षम कर दें आप कि वह प्रोत्साहित हों, वह नियमों को आसानी से यहाँ पर पालन करने लग जाएं। तो यह हमारा कंप्लीट आर्टिकल था। अब यहाँ पर बचे हैं लास्ट के दो आर्टिकल। तो बात की जा रही है यहाँ पर कांग्रेस पार्टी की।
तो यहाँ पर देख सकते हैं कांग्रेस पार्टी कहाँ है, एक दलदल में यहाँ पर फंसी हुई है। किस तरह की दलदल, बात है यहाँ पर 6 अगस्त 2019 की। तो जम्मू कश्मीर से 370 अनुच्छेद को और 35A को हटाया गया यहाँ पर, तो उससे रिलेटेड राहुल गांधी जी के द्वारा यहाँ पर कमेंट किया गया था। तो इस कमेंट पर प्रतिक्रिया यह निकल कर आई कि लोगों ने राहुल गांधी जी को यहाँ पर देशद्रोही करार कर दिया। सोशल मीडिया की बात करें, सोशल मीडिया पर इनको ट्रोल किया गया। इन्हें से कहा गया कि आप यहाँ पर जो पाकिस्तान है इसको समर्थन कर रहे हैं, मुस्लिम कम्युनिटी है इसको समर्थन कर रहे हैं, आप देशद्रोही हैं, आप सरकार का समर्थन नहीं कर रहे हैं। तो कुछ इस तरह से किया गया। साथ ही इनका समर्थन किया गया, राहुल गांधी जी को समर्थन किया गया किसके द्वारा, यहाँ पर जो पूर्व वित्त मंत्री थे पी चिदम्बरम द्वारा, गुलाम नबी आजाद हों, सुशील शैलजा हों और कुछ और नेता भी यहाँ थे, प्रियंका गांधी हैं, सोनिया गांधी, तो इन सभी नेताओं के द्वारा यहाँ पर राहुल गांधी को समर्थन किया गया कि जम्मू कश्मीर के मुद्दे पर इन्हें समर्थित किया गया। ठीक है, लेकिन कांग्रेस पार्टी के कुछ और नेता जो अलग नेता हैं, दूसरे नेता हैं, उन्होंने इसका समर्थन नहीं किया गया। ठीक है, कुछ ऐसे नेता थे, आप देख सकते हैं, आपने अगर न्यूज फॉलो कर रहे हैं तो आप कहीं ना कहीं पता चल ही जाता है कि देखिए वह इसका समर्थन नहीं कर रहे थे, यानी कि कांग्रेस पार्टी का ही समर्थन नहीं कर रहे थे, यानी कि पार्टी के अंदर ही मतभेद यहाँ पर पैदा उत्पन्न हो रहा था। कुछ लोग बोल रहे थे कि जो सरकार के द्वारा 370 खत्म किया गया सही है, कुछ गलत बता रहे थे। तो इस तरह से यहाँ पर मतभेद चल रहा था। अब यहाँ पर बात करें थोड़ी सी, देखिए क्या क्या हो रहा है आज के समय में। देखिए कांग्रेस पार्टी में मतभेद तो चल रहा है, लेकिन इसके अलावा बड़े लेवल पर जो नेता हैं इनके कि कांग्रेस पार्टी को छोड़कर बीजेपी पार्टी में शामिल हो रहे हैं। देखिए, और कुछ नेता ऐसे हैं जो केसों में फंसे हैं, पी चिदम्बरम जी के द्वारा भी केस में फंसे हुए हैं, तिहाड़ जेल भेजा गया है इनको अभी। तो इस तरह से कुछ नेता हैं जो कि यहाँ पर केसों में फंसे हुए हैं, किसी न किसी घोटाले में फंसे हुए नजर आ रहे हैं, और जो कुछ नेता अच्छे हैं तो वह पार्टी छोड़कर दूसरी पार्टी ज्वाइन कर रहे हैं। तो इसलिए यहाँ पर एक दलदल में फंसी हुई है और इससे यह उभरती हुई नजर भी नहीं आ रही है। तो अब देखते हैं आगे क्या स्थिति यहाँ पर बनकर निकल कर आती है। अब यहाँ पर बात की जा रही है, यह क्वेश्चन है आज के लिए। क्या क्वेश्चन है, क्या सार्वजनिक विश्वविद्यालय खतरे में है? तो जो सरकारी विश्वविद्यालय होते हैं क्या यह खतरे में है? ठीक है, आलोचनात्मक बहस के लिए राजनीतिक हस्तक्षेप, असहिष्णुता ने जीवन शक्ति के बिना विश्वविद्यालय को छोड़ दिया है। तो देखिए यहाँ पर तीन व्यक्ति अपने अपने तर्क देते हैं, अब बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनसे, तो वह उन क्वेश्चन का आंसर देते हैं। तो एक तरीके से इंटरव्यू टाइप का होता है तीन लोगों का, तीन लोगों से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और वो आंसर देते रहते हैं, तो वो बहस चलती रहती है, तो उससे रिलेटेड है। अब देखिए मुद्दा है क्या, तो यहाँ पर जो रोमिना थापर हैं, JNU में प्रोफेसर हैं, साथ ही 11 अन्य लोग थे यहाँ पर जो प्रोफेसर थे। तो यहाँ पर JNU थी, यहाँ पर इन्होंने उनकी सीवी मांगी, इन्होंने इन जो प्रोफेसर थे इनकी सीवी मांगी कहाँ पर, जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय JNU में। तो देखिए जैसे ही इनकी सीवी मांगी तो जो छात्र हैं वह प्रदर्शन करने लगे कि जो संस्थान है इसको ऐसा नहीं करना चाहिए था, यह संस्थान के द्वारा सही नहीं किया गया है, यह प्रक्रिया सही नहीं है, आपको इस तरह से नहीं मानना चाहिए था, क्योंकि काफी लंबे समय से यह प्रोफेसर हैं, पढ़ा रहे हैं, काफी विद्वान लोग हैं, और आप उनसे इनकी सीवी मांगे कि आप सीवी किस लिए मांगी गई, चेक करने के लिए कि आप आगे जाकर यहाँ पर प्रोफेसर रहेंगे, आप आगे जाकर पढ़ाएंगे यहाँ पर या फिर रिटायर हो जाएंगे, इसलिए मांगी गई। लेकिन यहाँ पर छात्रों ने यह प्रदर्शन करना शुरू किया है, सोशल मीडिया पर किया है। अगर आप JNU की बात करें तो कोई भी मुद्दा आप उठा के डाल दें तो 2 मिनट में यहाँ पर या फिर 1 घंटे आधे घंटे में दिन भर में यहाँ पर ट्रेंड करने लगता है। JNU के नाम से चीजें जल्दी ही फेमस होने लगी हैं क्योंकि राजनीति इससे जुड़ चुकी है, बहुत सारी राजनीति यहाँ पर चलती है। अब यही मुद्दा है, आसानी सी सिंपल सी बात पूछी गई है लोगों से कि आप यहाँ पर आगे जाकर काम कर पाएंगे, करेंगे, आप करने के इच्छुक हैं कि नहीं, इसलिए यहाँ पर सीवी पूछी मांगी गई है। लेकिन इसको यहाँ पर सोशल मीडिया पर उठा दिया गया है और राजनीति से यहाँ पर जोड़ दिया गया है। तो इस तरह की यहाँ पर चीजें चल रही हैं। तो आप थोड़ा सा यहाँ पर समझ के चलें चीजों को, क्या गलत है क्या सही, थोड़ा सा अंतर करना यहाँ पर आप सीखें इन सभी चीजों में। तो यह था आज का हमारा डिस्कशन। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कमेंट करके शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस करें। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।